इलेक्ट्रॉनिक डेटा Election Commission को दिया, उसमें एक कॉलम ही गायब कर दिया। तो इसलिए ये भी हो सकता है कि ये जो डेटा आया है ये बहुत सही नहीं भी है, क्योंकि ये तो बहुत बड़ा ब्राइबरी स्कैम है कि भाई अब तो मोदी का ही चलेगा, अब तो जो मोदी कहे वो करना पड़ेगा। और ये माहौल जो है कई बार जजेस को भी अफेक्ट कर देता है, भयभीत हो जाते हैं कि भाई इतनी स्ट्रांग फैसिस्ट गवर्नमेंट है, अगर हमने इनके खिलाफ मोर्चा खड़ा किया तब फिर ये पता नहीं क्या कर देंगे।
तो आपका मानना है कि EVMs में भी काफी हद तक गंदगी है।
ईवीएम में बहुत आसानी से धांधली हो सकती है, कोर्ट बिल्कुल इंटरवीन कर सकती है। जहां पर हम देख रहे हैं कि ये देश जो है लोकतंत्र से बिल्कुल तानाशाही की तरफ जा रहा है।
What can I do as a private citizen other than cast my vote?
कि इन्होंने बीजेपी वालों ने एक IT cell बना रखा है जो एक ट्रोल आर्मी है, उनकी तो पेड ट्रोल आर्मी है, हम लोग एक अनपेड वॉलंटियर ट्रूथ आर्मी बना सकते हैं।
Prashant Bhushan ji, आप थकते नहीं हो क्या? Deshbhakt कॉन्वर्सेशंस में जब हम अपने गेस्ट्स को बुलाते हैं तो उनके साथ एक लंबा चौड़ा एक इंट्रोडक्शन होता है, how hello how are you होता है। आज वो सब नहीं करेंगे क्योंकि टाइम ही ऐसा है, सिचुएशन ही ऐसी है, डेमोक्रेसी की हालत ही ऐसी है, और जो आज हमारे साथ जो गेस्ट्स हैं उनकी कोई इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। Prashant Bhushan, many thanks for joining us on Deshbhakt conversations. और मैं बिना कोई समय व्यतीत किए और टाइम लिए और आपको इंट्रोड्यूस किए, मैं सबसे पहले इसी सवाल पे आना चाहूंगा जिसके बारे में पूरा देश अभी बात कर रहा है और जिसमें आपका बहुत बड़ा लेवल ऑफ इन्वॉल्वमेंट रहा है। Electoral bonds जिस तरीके से फूट के जो स्टोरी आई है, कहा जा रहा है biggest story of the decade, biggest scam perhaps in independent India. और मैंने भी अपने एपिसोड में यही कहा है कि scam not in volume but जो ब्रेजननेस है, जितने ओपन तरीके से इसको किया गया है, परहैप्स the biggest. सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आज जो देश इस स्कैम पर जग रहा है, ये स्कैम आपको कितने पहले सालों से मालूम था, कितने सालों से आप कोर्ट्स में इसको लेकर जद्दोजहद कर रहे थे? थोड़ा सा बैकग्राउंड लेकर चलें और देखें कि देश को कितना टाइम लगा है जगने में।
ये तो जैसे ही बॉन्ड्स इंट्रोड्यूस हुए थे तभी हम लोगों ने पिटिशन फाइल कर दी थी इसको चैलेंज करने के लिए, क्योंकि <clears throat> ये हमको उसी समय समझ थी कि इसकी एनोनिमिटी इसीलिए इंट्रोड्यूस करी गई है जिससे कि घूस दी जा सके रात के अंधेरे में, किसी को पता ना लगे कि घूस दी गई है electoral bonds के ज़रिए। और ये शुरू से हम सस्पेक्ट कर रहे थे कि इसमें ज़्यादातर पैसा वही लोग देंगे जो घूस देना चाहते हैं चोरी से।
मुझे पहले लगा था जब ये स्टोरी बाहर आने वाली थी, जब ये पूरा कोर्ट केस चल रहा था, कि हम ये घूसखोरी देखेंगे, लेकिन जब ये डेटा अब बाहर आया है और देख क्लियर जो इंडिकेशन है कि यहां रेड पड़ी है, यहां इन्वेस्टिगेशन है, यहां फाइल खुली है, तो क्या मैं गलत हूं अगर मैंने अपने एपिसोड में बोला है कि ये घूसखोरी नहीं है, किकबैक्स नहीं है, क्विड प्रो क्यो नहीं है, ये ओपन फिरौती है?
नहीं नहीं, बिल्कुल फिरौती भी है, लेकिन फिरौती भी घूसखोरी ही होती है। अगर आप किसी को ईडी का डर दिखा के या सीबीआई का डर दिखा कर उससे पैसे ले लेते हैं तो ये भी घूस है, लेकिन it's a worst form of worse form of bribery, क्योंकि ये तो एक्सटॉर्शन है।
हम्म।
So prevention of corruption act में दोनों करप्शन है, चाहे आप कॉन्ट्रैक्ट देने के लिए घूस ले लें, चाहे आप पॉलिसी बदलने के लिए घूस ले लें, ये सब हुआ है इस केस में। और चाहे आप ईडी का डर दिखा के कि भाई हमने ईडी की रेड कर दी और उसके बाद उनसे पैसे ले लें और उसके बाद उनको छोड़ दें, ये सब घूस है।
तो जब हमने ये इंटरव्यू की बात कही तो हमारे यहाँ जो हम इंटरव्यूज करते हैं, deshbhakt कॉन्वर्सेशन करते हैं, तो हमारे जो मेंबर्स होते हैं वो बहुत सारे सवाल पूछते हैं, we put it out to them. और पिछले 12 घंटे में जो सवाल आया है उसमें एक बहुत बड़ा ये सवाल आया है कि Prashant Bhushan से ये पूछा जाए कि चलो ये electoral bond अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गया, लोग पूरी दुनिया पूरा देश देख रहा है कि SBI कैसे डेटा छुपाने की कोशिश कर रहा है, अब ये एक्सटॉर्शन वाली फिरौती वाली बात भी, माने अगर आप कोई कॉमन सेंस लगाकर आदमी जक्स्टापोज करे, अगर वो सीरियल मैचिंग ना भी करे तो ये चीजें दिख रही हैं। तो क्या Prashant Bhushan कल Supreme Court पर जाकर कोई ऐसा एक, अ, एप्लीकेशन दर्ज कर सकते हैं या Supreme Court suo motu notice ले सकती है कि ये क्या हो रहा है, ये जो इंफॉर्मेशन अब बाहर आ रही है इसको लेकर हम कुछ कर सकते हैं या ये सिर्फ पब्लिक नोटिस के लिए ही है?
नहीं, ये सस्पिशन तो पहले भी था। Supreme Court ने जब अपना जजमेंट दिया और ये बोला कि डेटा बाहर आना चाहिए इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल होल्ड करके, तो ये सस्पिशन तो उनके जजमेंट में भी था कि भाई इसमें बहुत सारा पैसा घूस का हो सकता है। और अब ये चीज़ बाहर आ गई है, जैसे ये डेटा बाहर आया है, चाहे अभी नंबर नहीं आए हैं और क्रॉस मैचिंग एग्जैक्ट नहीं हो सकती, लेकिन ब्रॉडली जो दिख रहा है कि ये ज़्यादातर पैसा घूस का ही था। तो देखिए टू जी और कोलगेट में तो सिर्फ ये पता लगा था कि illegally arbitrarily coal mining leases दी गई या टू जी स्पेक्ट्रम दे दिया गया, लेकिन उसमें ये बात शुरू में बाहर नहीं आई थी कि घूस दी गई।
हम्म।
इसमें तो ये बात भी बाहर आ गई है कि घूस दी गई, यानी कि उन्हीं पार्टियों को पैसा दिया गया जो पार्टियाँ सरकार चला रही थीं, जो ईडी को कंट्रोल कर रही थी और जो कॉन्ट्रैक्ट्स दे रही थी या पॉलिसी बना रही थी। तो इसलिए इसमें तो कायदे से तुरंत एक Supreme Court monitored SIT बननी चाहिए, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, क्योंकि जो सरकारी एजेंसीज हैं वो तो बिल्कुल सरकार के तहत हो गई हैं।
हम्म।
पहले कोशिश करी थी Supreme Court ने कई ऑर्डर्स दे के कि भाई सीबीआई को और ईडी वगैरह को थोड़ा इंडिपेंडेंट बनाया जाए, लेकिन वो हुआ नहीं है। हम तो ये देख रहे हैं कि बिल्कुल ये सरकारी तोते की तरह ये लोग सब काम कर रहे हैं, इसलिए इसमें तो एक इंडिपेंडेंट SIT ही बनानी पड़ेगी इसका इन्वेस्टिगेशन करने के लिए।
हम्म।
और उसके बाद उसमें जहाँ जहाँ ये निकलता है साफ कि भाई ये घूस के तौर पर दिया गया ये क-, या ये करप्शन हुआ है, वहाँ पर उनका प्रोसिक्यूशन होना चाहिए, उन पार्टियों का या उन पार्टी के उन लोगों का जो इसमें की प्लेयर्स थे।
हम्म। लेकिन आपको लगता है कि इस तरीके का इसमें और इंफॉर्मेशन बाहर आएगा, प्रोसिक्यूशन होगा? क्योंकि अगर मैं देख रहा हूँ तो मुझे तो दिख रहा है कि तीन पॉसिबल केसेस हैं जहाँ सुप्रीम SBI ने Supreme Court के सामने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करने की कोशिश की। एक, जब डेटा टाइम पर नहीं दिया, दूसरा जब इतनी सारी चीजें बोलने के बावजूद भी तीन हफ्ते और मांग रहे थे, फिर चीफ जस्टिस ने बोला कि नहीं कल तक ही करो, उसके बाद भी अब ये सीरियल नंबर जो नहीं दिया। तो क्या Supreme Court ने इतना बड़ा फैसला करते समय भी it could have been much more harsh, वो अभी भी बहुत पेशेंस से डील करने की कोशिश कर रही है ये सब होते हुए देखते हुए बावजूद?
नहीं, मेरी राय में Supreme Court बहुत अच्छा और स्ट्रॉन्ग स्टैंड ले रही है। ये बात सही है कि इस फैसला होने में बहुत विलंब हुआ, बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, करीब करीब छः साल लग गए ये फैसला। छः साल क्या, एक्चुअली 2018, हाँ छः साल लग गए। <clears throat> इस बीच में इतने सारे बॉन्ड्स इशू हो गए, पार्टियों ने ले लिए, लेकिन जब फैसला आया फाइनली तो एक बहुत स्ट्रॉन्ग फैसला था, क्योंकि उन्होंने डिस्क्लोजर भी ऑर्डर किया और वो भी स्ट्राइक डाउन कर दिया जो लिमिट हटाई गई थी ना कॉरपोरेट डोनेशंस की, जो पहले थी साढ़े सात परसेंट अपने प्रॉफिट का, और अब जो डेटा बाहर आया है इसमें दिख रहा है कि कई तो लॉस मेकिंग कंपनीज ने electoral bonds दिए हैं, कई ऐसी कंपनियों ने जिनका प्रॉफिट तो सौ रुपये था और उन्होंने पाँच सौ रुपये के electoral bond दे दिए।
हम्म। जी।
इस तरह का भी इंफॉर्मेशन बाहर आई है।
बिल्कुल।
तो <clears throat> मेरी राय में फैसला जो आया है और उसके बाद जो Supreme Court का रुख रहा है वो बिल्कुल सही रहा है और काफ़ी अच्छा और स्ट्रॉन्ग रहा है।
अब जो एक क्वेश्चन मार्क जो एक बड़े सवाल पर है जिस पर आप भी कोशिश कर रहे हो कि Supreme Court ये बात सुने, सीरियल नंबर मैचिंग। अभी तक जो एक्सट्रापोलेशन हो रहा है, लोग मैच कर रहे हैं, आप यकीन नहीं मानोगे हमारे पास हर दिन पाँच दस मेल्स आ रहे हैं, कह रहे हैं कि हमने देखिए एक्सेल शीट पे ये डेटा मैचिंग की है। तो कहीं ना कहीं एक काफी इंटरेस्ट है इस स्टोरी को लेकर कि लोग भी ये डेटा को एनालाइज कर रहे हैं अपने लेवल पर, अपनी एबिलिटीज के अकॉर्डिंग, और उसको मैच करने की कोशिश कर रहे हैं। और डेटा में प्रॉब्लम तो है, डेटा में अभी भी कंप्लीट डेटा नहीं दिया गया है, अभी भी मिसिंग रिकॉर्ड्स की बात हो रही है। तो टू थिंग्स मुझे जो जानना है आपसे, एक डेटा पूरा है कि नहीं अकॉर्डिंग टू Prashant Bhushan, और जब सीरियल नंबर मैचिंग हो जाएगा तो इसमें एक फिर एक क्लैरिटी और ज्यादा आ जाएगी, क्योंकि अभी तो थोड़ा सा अजम्पशन के बेसिस पे चल रहा है।
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए, एग्जैक्ट तो तभी पता लगेगा जब ये सीरियल नंबर्स आ जाएंगे, क्योंकि दोनों तरफ सीरियल नंबर आने होंगे जिन्होंने बॉन्ड खरीदे और जिन पार्टियों ने बॉन्ड एनकैश किए, क्योंकि दोनों जगह स्टेट बैंक रिकॉर्ड करती थी, उनको ये रिकॉर्ड रखना था, क्योंकि उसी स्कीम में लिखा था कि भाई जो कभी अगर ये मांगा जाएगा किसी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के द्वारा या कोर्ट के द्वारा तो इनको देना पड़ेगा।
State Bank counsel on record in front of Supreme Court कह चुके हैं कि इसको कोर बैंकिंग नेटवर्क में नहीं डाला गया था।
कोर बैंकिंग नेटवर्क क्या होता है, डाला गया था या नहीं डाला गया था, वो इरेलीवेंट है, लेकिन उनके पास ये डेटा रिकॉर्डेड था।
हम्म।
और जिस तरह से उन्होंने बाकी जो इन्फॉर्मेशन दी है वो लगता है कि डिजिटलाइज्ड भी था, और डिजिटलाइज्ड में ज़रूर नंबर्स रहे होंगे।
हम्म।
और मुझे लगता है कि जो डेटा इन्होंने बाद में जो इलेक्ट्रॉनिक डेटा Election Commission को दिया, उसमें एक कॉलम ही गायब कर दिया Bond Numbers का दोनों तरफ से। तो ये लोग ये कह रहे थे कि हमारे पास दो अलग-अलग जगह रिकॉर्डेड हैं, यानी कि जब ख़रीदा गया उसमें नंबर रिकॉर्डेड है और जो जिन लोगों ने इनकैश किया उसमें नंबर रिकॉर्डेड है, और उसको मैच करने में हमको साढ़े तीन महीने और लगेंगे, ये कह रहे थे।
हम्म।
तो हमने बोला ठीक है, आप रॉ डेटा दे दीजिए। कोर्ट ने भी ये बोल दिया रॉ डेटा दे दीजिए, लोग खुद ही मैच कर लेंगे। हम तो अपने ऑफिस में दस जूनियर्स को लगा दें तो वो तीन दिन में बाईस हज़ार बॉन्ड जो हैं एक तरफ, बाईस हज़ार दूसरी, बाईस हज़ार नंबर दूसरी तरफ, वो मैच कर कर वैसे ही दे देंगे। सो इसलिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, ये तो इन्होंने जानबूझकर ये आ, किया।
तो अम, अगर ये नंबर्स आ जाते हैं then do we understand that SBI की एक और पोल बहुत बुरी तरीके से खुल जाएगी, क्योंकि जब ये नंबर्स दे देंगे उन लोग तो ये चार महीने वाला जो झूठ बोला था Supreme Court के सामने, वो झूठ साफ हो जाएगा कि भैया ये झूठ था।
चार महीने वाला उन्होंने ये नहीं बोला था कि मेरे हमारे पास नंबर देने में चार महीने लगेंगे, उन्होंने बोला था मैचिंग करने में चार महीने लगेंगे।
वो तो चार मिनट में हो जाएगा, लेकिन उसके बाद ना
मैचिंग अगर डिजिटल फॉर्म में होगा तो दो मिनट में हो जाएगा, अगर अगर फिजिकल फॉर्म में भी होगा, डिजिटल नहीं भी होगा, तब भी तीन दिन में दस आदमियों को आप या बीस आदमियों को लगा दें तो तीन दिन में वो लोग कर लेंगे।
हो जाएगा। ओके, चलिए SBI को तो खैर लंच ब्रेक लेना चाहिए। दूसरा जो सवाल उठ रहा है काफी आफ्टर, खासकर कि ये जो रेवलेशंस के बाद और ये जो सीधा रेड बॉन्ड रेड बॉन्ड का जो कनेक्शन निकल रहा है वो ये है कि क्या सवाल फिर उठेगा ईडी जैसे इंस्टीट्यूशंस और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जैसे इंस्टीट्यूशंस पर, क्योंकि जो सीक्वेंस है कि इन्वेस्टिगेशन हुआ है, रेड हुआ है, बॉन्ड आया है और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन रुक गया है, तो क्या Supreme Court ईडी से भी पूछ सकती है कि आपने तो बहुत अच्छा काम किया था, आपने तो बोला था कि आ, आ, मेघा इंजीनियरिंग के खिलाफ आपके पास करीबन 1900 करोड़ का आपके पास अच्छा खासा एक केस था, तो वो केस का क्या हुआ फिर? तो बहुत सारे जो केसेस सडनली शट डाउन हो गए हैं, उसकी कोई जवाबदेही होगी क्या?
देखिए, अगर Supreme Court इसमें इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर करती है और कोर्ट मॉनिटर्ड SIT बनाती है, तो उस इन्वेस्टिगेशन में ये ज़रूर इन्वेस्टिगेट किया जाएगा कि ईडी और IT इन एजेंसीज़ का इस्तेमाल सरकार ने या बीजेपी ने किया पैसा एक्सटॉर्ट करने के लिए, और उसमें जो ईडी और IT वगैरह के जो ऑफिसर्स हैं जो उसमें इन्वॉल्व थे, जिनसे बोला गया होगा कि भाई तुम रेड करो, और उसके बाद बोल दिया गया होगा कि अच्छा अब इन लोगों ने पैसे दे दिए हैं, अब तुम अपना हाथ खींच लो, ये लोग भी clearly prevention of corruption act में ये लोग इन्वॉल्व होंगे, ईडी वगैरह के officers।
ओके, So one hopes that एक तो वो हो। दूसरा एक जो चीज देखा जा रहा है, ये स्टोरी इतनी बड़ी स्टोरी है, मेन स्ट्रीम मीडिया स्टोरी को कवर नहीं कर रही है या कवर अप करने की कर रही कोशिश कर रही है, उस पर कोई सरप्राइज नहीं है। लेकिन दूसरा यह है कि ऑपोजिशन में उतना कोई उत्साह नहीं है, जबकि इतनी बड़ी स्टोरी है। तो एक एवरेज सिटीजन को और खास करके हमारी Deshbhakt कम्युनिटी को इस स्टोरी को कैसे, how to see this story, ये स्टोरी क्या पॉलिटिकल स्टोरी है या ये स्टोरी है उन लोगों के लिए जिनको डेमोक्रेसी से मतलब है और देश में डेमोक्रेसी की बहाली कैसे हो उससे मतलब है? क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज तो सारे इन्वॉल्व है, बीजेपी भी यही कहेगी मेवा तो सबने खाया है। तो ये स्टोरी जीत किसके लिए हुई फिर?
नहीं, जीत तो जनता के लिए हुई है, क्योंकि उन्होंने बोला है कि जनता को ये जानने का हक है कि कौन किस पार्टी की फंडिंग कर रहा है, और ये आप छुपा नहीं सकते। और दूसरा उन्होंने ये भी बोला है कि भाई इसमें हो सकता है घूसखोरी हुई हो इसके थ्रू। और तीसरा ये भी बोला है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के बीच में होनी चाहिए उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, क्योंकि ज़्यादातर पैसा रूलिंग पार्टीज़ को ही दिया गया है। मेन पैसा जो सेंटर में रूल कर रही थी बीजेपी 50% से ज़्यादा, और बाकी पैसा जो स्टेट्स में रूल कर रही थी, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो टीआरएस हो, चाहे बी टीएमसी हो, इन या डीएमके हो, इन लोगों को दिया गया।
हम्म। टीएमसी आल्सो।
तो इन लोगों का भी हो सकता है कि कुछ पैसा जो इन लोगों को दिया गया वो भी ब्राइब के तौर पर दिया गया हो, घूस के तौर पर।
Hmm. So here is the rub. तो इसका मतलब है कि जब वो सीरियल नंबर आ जाएगा, जो कि लग रहा है Supreme Court का रवैया देखकर कि Supreme Court बोलेगी SBI को कि आप नंबर्स दीजिए, तो उसमें जब खुलासा होगा कि ये जो रीजनल पार्टीज के पास भी ये पैसा गया है, हो सकता है यही बड़े-बड़े कंपनीज, हो सकता है लॉटरी वाले कंपनीज का भी पैसा उनके पास गया हो, तो स्टोरी में नैरेटिव शिफ्ट हो सकता है अगर कोई उसको पॉलिटिकली देखने की कोशिश कर रहा है तो।
नहीं, नैरेटिव बहुत ज़्यादा शिफ्ट नहीं होगा। ये तो ठीक है कि एक तरह से आप कह सकते हैं इस हमाम में सभी नंगे थे, लेकिन जो मेन पैसा आया वो भाजपा के पास आया।
हम्म।
ये सारी एजेंसीज, ईडी, IT, CBI सब भाजपा के कंट्रोल में थी, सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में थी, और बहुत सारा पैसा हम देख रहे हैं उन कंपनियों से लिया गया जो कि इन एजेंसीज की रेड्स और इनके एक्शन के बेसिस पर लिया गया है। कॉन्ट्रैक्ट्स देने के लिए भी लिया गया है, पॉलिसी बदलने के लिए भी लिया गया है।
Correct.
तो जो कॉन्ट्रैक्ट्स देने वाला मामला था वो तो हो सकता है क्वाइट पॉसिबल, क्वाइट लाइकली कि जो ऑपोजिशन पार्टी स्टेट्स में रूल कर रही थी उनको जो पैसा दिया गया वो स्टेट्स में जो कॉन्ट्रैक्ट्स दे सकते थे उसके वजह से दिया गया हो। थोड़ा नैरेटिव उससे शिफ्ट हो सकता है, लेकिन मेन तो इसमें हीट जो है भाजपा के ही ऊपर रहेगी।
Now what to this story? आप कह रहे हो SIT की फॉर्मेशन, I am, मैं थोड़ा सा स्केप्टिकली रहता हूं दुनिया भर में, तो मुझे छोड़ दीजिए, लेकिन आपको क्या लगता है स्टोरी में नेक्स्ट क्या है? अगर इतनी बड़ी स्टोरी है, इतना बड़ा खुलासा हुआ है, ये स्टोरी क्या ऐसे ही चली जाएगी या फिर there are very clear next steps to it?
नहीं, अभी तो देखिए, अभी तो उसका टिप ऑफ द आइसबर्ग निकला है।
Hmm.
अभी तो लोग बस ये बता रहे हैं। अच्छा, इन्होंने अभी Bond Numbers तो नहीं दिए, लेकिन अप्रैल 2019 से पहले के भी जो बॉन्ड्स हैं उसका भी डेटा नहीं दिया है।
Correct. Hmm.
और पूनम अग्रवाल जिसने एक बॉन्ड खरीदा था 2018 में, वो ये कह रही हैं कि उन्होंने 2018 में ख़रीदा था, लेकिन ये जो डेटा है उसमें 2020 में दिखाया जा रहा है वो बॉन्ड। तो इसलिए ये भी हो सकता है कि ये जो डेटा आया है ये बहुत सही नहीं भी है, हो सकता है कि इसमें कुछ फजिंग भी हो।
Hmm.
वो खैर धीरे-धीरे खुलासे होते जाएंगे। और देखिए इसमें तो अब इतना इंटरेस्ट जनरेट हो गया है कि अब जब, जब नंबर आएंगे तो लोग नंबर मैचिंग वगैरह करेंगे। लोग अब ये इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, लोग मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया तो इसको दबाने की कोशिश कर रही है, बाकी लोग जो हैं, जो अल्टरनेट मीडिया है, तो वो ये इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि अच्छा इस कंपनी को क्या फ़ायदा मिला, इसके ख़िलाफ़ कब ईडी रेड हुई, इसके ख़िलाफ़ और कब एक्शन हुआ, कब हाथ खींच लिया गया, ये सारी चीज़ें बाहर निकल कर आएंगी।
Hmm.
और वो इन माय व्यू वो एक ठोस बेसिस होगा एक SIT इन्वेस्टिगेशन, क्योंकि ये तो बहुत बड़ा ब्राइबरी स्कैम है। मतलब इसमें तो कम से कम कई लेवल्स पर और कम से कम 50 कंपनियों ने घूस दी है, कम से कम
Hmm. Hmm.
अपने आप से ईडी का हीट हटाने के लिए अपने ऊपर से, या फिर पॉलिसी बनाने के लिए या फिर कॉन्ट्रैक्ट लेने के लिए। तो इसलिए ये तो अभी काफ़ी दिन तक तो बहुत सारे लोग यही सब करते रहेंगे और फिर मेरे मेरी राय में इसमें एक तुरंत एसआईटी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए।
बट डिपेंड तो सब कुछ Supreme Court पर ही करता है, नेट नेट,
हाँ हाँ,
बिकॉज इसमें ऑपोजिशन मेरे ख्याल से रास्ते पर नहीं उतरने वाली है इस चीज को लेकर।
नहीं,
Citizen interest and Supreme Court, there are ये दो ही पिलर्स।
मेनली मेनली हाँ।
ओके, आप कह रहे हो कि इस केस के बारे में आपने ऑलरेडी फाइल कर दिया था इतने साल पहले, और ये केस इतने सालों से चलता आया है, लोगों को ज्यादा फर्क पड़ा नहीं था, तब भी you persevered with this case. तो अड़चने कितनी आई थी? छह साल की बात कर रहे हैं। Supreme Court ने 2019 में ही इसमें एक बार, जो, जो उसको कहते हैं जो फर्स्ट सुनवाई कर, कर
हाँ, उन्होंने एक इंटरिम ऑर्डर ये दे दिया कि हम स्टे नहीं करेंगे, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन सारी पार्टियाँ Election Commission को दें कि भाई उनको किन किसने बॉन्ड दिए। और ये भी इंफॉर्मेशन एक्चुअली कल तक आनी है।
करेक्ट,
आज शाम तक Supreme Court से डिजिटाइज्ड फॉर्म में Election Commission को मिलेगा और फिज़िकल कॉपीज़ भी मिल जाएंगी, और Election Commission को कल शाम तक डालनी है वेबसाइट पर कि पॉलिटिकल पार्टियों ने उनसे क्या बोला कि उनको ये बॉन्ड्स किसने दिए।
हम्म,
अब उसमें रहस्यमय चीज़ ये है कि हो सकता है कुछ पॉलिटिकल पार्टी ने बोला हो कि भाई हमको तो नहीं पता, हमारे तो दरवाजे के नीचे कोई जना एक हज़ार करोड़ डालकर चला गया, एक हज़ार करोड़ के बॉन्ड डालकर चला गया, हमें नहीं पता कौन डाल गया। हो सकता है कुछ लोगों ने ये बोला हो। तो अब ये देखने की बात है कि कितनी इन्फॉर्मेशन इन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने डिस्क्लोज करी।
So much for transparency. Lottery के पैसे से चल रहा है। Number one donor is Martin भाई साहब, लॉटरी किंग। और दूसरा की जो कि आपने भी बोला और कुछ और लोगों ने भी बोला कि ये भी तो हो सकता है कि किसी ने Electoral Bond खरीदा, मैंने उसको कैश दे दिया और फिर, अ, Electoral Bond किसी और के नाम से जा रहा था, तो इसमें ट्रांसपेरेंसी कहां आ रहा है? ये तो ऑब्वियस।
नहीं, ये तो देखिए वो जो क्विक मार्केटिंग या कौन सी कंपनी है, उसके उसके टोटल प्रॉफिट पिछले पाँच साल के सौ करोड़ थे और उन्होंने चार सौ करोड़ से ज़्यादा दे दिया।
हम्म, रिलायंस लिंक्ड, हम्म,
सो वो पैसा कहाँ से आया उनके पास? ऑब्वियसली कहीं से तो आया ना।
करेक्ट,
और उनके क्लियरली वो रिलायंस की कंपनी है, तो रिलायंस ने दिया होगा किसी तरह से उनको, रिलायंस की दूसरी कंपनियों ने।
करेक्ट।
तो इस तरह से बेनामी Electoral Bonds भी दिए गए, जो कि जो कि रियल डोनर कोई दूसरी रिलायंस की कंपनी रही होगी, लेकिन क्विक जो एक ऑलमोस्ट बेनामी कंपनी है रिलायंस की, उसके थ्रू दिलवाए गए।
अ, लोगों की आशाएं जग गई हैं। एक सवाल आया था कि वो पीएम केयर फंड भी इन्वेस्टिगेट होगा क्या? कुछ लगता है Supreme Court करेगी उसमें कुछ?
नहीं, होना चाहिए, क्योंकि देखिए उसमें भी जनता का पैसा लिया गया, हज़ारों करोड़ लिया गया पीएम केयर फंड में, और उसको ये लोग कह रहे हैं कि नहीं नहीं ये तो प्राइवेट ट्रस्ट है। अरे भाई, आप सारे पब्लिक सेक्टर कंपनियों को कह रहे हैं कि भाई इसमें डोनेट करो, बाकी लोगों को आप ऑफिशियल प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस यूज़ करके लोगों से डोनेशन मंगवा रहे हैं। बहुत सारी कंपनियों ने उसमें डोनेशन दिया और उसको आप कह रहे हैं कि नहीं, ये तो प्राइवेट फंड है, हम इसका कोई, ये प्राइवेट ट्रस्ट है, हम इसकी इसकी कोई जवाबदेही नहीं है। <laughs> ये मतलब प्रधानमंत्री के के बपौती है क्या?
<laughs> ये बचाव में लेकिन जो लोग आते हैं, बचाव में आकर लोगों ने ये भी कहा था कि नहीं देखो पहले तो बोरियां आती थी, इसको तो तब भी डिजिटाइज करने की कोशिश की गई थी। मुझे इस सब प्रोसेस में सबसे जो स्टनिंग लगा, एंड I मुझे जानना है कि आपको क्या लगा, जो एक अच्छा खासा 7.5% on profit average last three years का एक सिस्टम था, उसको हटाकर ये क्यों किया गया था कि कोई भी कंपनी कितना भी प्रॉफिट दे सकती है और किसी को कानों कान खबर ना हो। तो इन अ वे ये चीज गलत नहीं हुई थी। एक होता है आपने लॉ बनाया उसका गलत उपयोग हो रहा था, इसको करने का ही मतलब क्या था कि मैं शेल कंपनीज को अलाउ करूंगा? इसका और कोई लॉजिक हो सकता है कि मैंने प्रॉफिट का पॉइंट ही हटा दिया और कोई भी कंपनी कितना भी दे सकती है, चाहे लॉस मेकिंग हो या पाकिस्तान या चाइना से हो।
ये भी हटा दिया और फॉरेन डोनेशन का भी जो रिस्ट्रिक्शन था वो भी हटा दिया। अब उन्होंने ये कर दिया, अमेंडमेंट उसी के साथ ही आया था कि कोई फॉरेन कंपनी अगर अपनी इंडियन रजिस्टर्ड सब्सिडियरी के द्वारा डोनेट करे तो उसको फॉरेन डोनेशन नहीं माना जाएगा।
हम्म।
यानी आप फॉरेन कंपनियों से भी पैसा ले सकते हैं, कितना भी ले सकते हैं और गुमनाम तरीके से ले सकते हैं। ये सब कर दिया गया था। इसका एक ही मकसद था, कोई और मकसद नहीं था। बिल्कुल साफ है कि घूसखोरी जो है चोरी छिपे चलती रहे और लोग आराम से घूस दे सकें इस एनोनिमिटी के कवर में उन पार्टियों को जो उनको फ़ायदा पहुंचा सकती हैं।
बहुत सारे लोगों ने सवाल ये भी पूछा है एडीआर के ऊपर कि इतने दिनों से इतना लोहा लेना कोई आसान काम नहीं है, तो अभी नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स क्या है कि कोर्ट से लीगल तरीके से जो एक चेक एंड बैलेंस का सिस्टम होता है, सरकार के जो काम गलत होते हैं, आप एडीआर और ऐसे ऐसे क्या-क्या काम अभी आप फोकस करना चाहते
ये देखिए, एक तो ये Election Commission के अपॉइंटमेंट का ही केस है, एडीआर का ही है।
हैं? हम्म।
उसके अलावा इसी में SIT का गठन होना चाहिए, उसके बारे में भी हम लोग कोर्ट जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे।
और आप जाओगे? ओके, ओके।
थोड़ा और डिटेल आ जाए कि भाई किसने किसको पैसा दिया, इसके नंबर्स आ जाएं, Bond Numbers, और जिससे और क्लियर हो जाए कि भाई ये घूस के तौर पर दिया गया, इनको ये फ़ायदा मिला या ईडी का ये एक्शन हुआ फिर हटा लिया गया वगैरह वगैरह, तब हम जाएंगे।
हम्म। एक डिफीटिज्म का सेंटिमेंट भी मुझे दिखा ऑनलाइन, जब लोगों ने और कुछ था नहीं उनके पास बोलने के लिए तो बोला हाँ ठीक है, ओके, हम्म, हो गया गड़बड़, व्हाटएवर, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो इस डिफीटिस्ट सेंटिमेंट से आप क्या बोलोगे? क्या आप लड़ रहे हो कि कोई जीतेगा या हारेगा, या this is a bigger question than कोई जीतेगा या हारेगा से?
नहीं, देखिए, पहली बात तो ये है कि, अ, डिफीटिज्म से तो कोई बात नहीं बनती, सिनिकल होने से भी कोई बात नहीं बनती। अ, आपको आखिरी दम तक कोशिश करनी होती है कि, अ, इस देश में लोकतंत्र कायम रहे, इस देश का संविधान कायम रहे, और उसके लिए आप जो कर सकते हैं वो करना होता है।
हम्म।
दूसरी बात यह है, जो हमारे एक प्रोफेसर प्रिंसटन में थे, वो हमसे कहते थे कि when the going looks bad, just hang in there, because you never know when the tide will turn and it can turn very sharply. So ये बात बिल्कुल सही है, कुछ पता नहीं। योगेंद्र जी एक हमको किस्सा सुनाते हैं कि जब 2004 में चुनाव होने वाले थे और सब इंडिया शाइनिंग का रुतबा चल रहा था और सारे ओपिनियन पोल दिखा रहे थे कि भाई भाजपा वापस आने वाली है, तो सोनिया गांधी ने उनको बुलाया था, वो सेफोलॉजिस्ट थे, और उनसे पूछा कि भाई आपकी क्या राय है इस पर। और उस समय वो कहते हैं कि सोनिया गांधी भी ये सोचने लगी थी कि भाई हम लोग चुनाव हार रहे हैं, कांग्रेस चुनाव हार रही है। तो उन्होंने बोला कि नहीं, आप हार नहीं रही हैं, मेरी राय ये है कि जो आप कर रही हैं वो ठीक है और करती रहिए, आप लोग करते रहिए, और क्वाइट पॉसिबल, क्वाइट लाइकली कि आप लोग चुनाव जीत जाएंगे। और यही हुआ 2004 में। तो इसलिए इसके दो लेसन्स हैं कि एक तो यह है कि हम तो जो कर सकते हैं हमको आखिरी दम तक करना है, जितना भी हमारे, हमारी हैसियत है वो करना है। लेकिन दूसरा ये है कि कभी ये नहीं सोचना है कि भाई अब तो सब ख़त्म हो गया, अब कुछ नहीं हो सकता। कई बार ऐसा लगता है लोगों को कि अब सब ख़त्म हो गया, कुछ नहीं हो सकता, लेकिन अगर आप, अ, आप अड़े रहते हैं, लड़ते रहते हैं, तो कभी-कभी एकदम से टाइट बदल जाती है।
हम्म।
ये होता है।
ओके। Um, Supreme Court पर भी एक अभी तो एक थोड़ा सा मैंने जो फेथ था कि कुछ हो नहीं रहा है, अभी काफ़ी रिस्टोर हुआ है। आई थिंक, uh, ये एक केस है जिसको हम लोग काफ़ी दिनों तक याद भी रखेंगे। मैंने भी बोला था कि एक टाइम पर हम लोग आज तक भी एडीएम जबलपुर की बात करते हैं, uh, ये, uh, ऐसे ऐसे केसेस हम याद रखेंगे। लेकिन ऑन दी अदर साइड हम देखते हैं, uh, Supreme Court में जहां उमर खालिद की बात हो, जहां भीमा कोरेगांव की बात हो, तो वहां वो जस्टिस कहीं ना कहीं अटका हमें दिखता है। आप आर यू मोर ऑप्टिमिस्टिक कि अब Supreme Court से आपको ज्यादा अपेक्षा है, या फिर आप कह रहे हो कि नहीं दिस इज वन केस, इसको मैं, मैं इसमें ज्यादा रीड इन नहीं करना चाहूंगा, या I will not want to get my hopes up?
नहीं, मुझे अब ज़्यादा अपेक्षा है।
और देखिए, होता यह है कई बार साइकोलॉजी, ये एक साइकोलॉजिकल बात है, कई बार जब ऐसा माहौल बन जाता है जैसा कि इन लोगों ने बना दिया है देश में कि भाई अब तो मोदी का ही चलेगा, अब तो जो मोदी कहे वो करना पड़ेगा, ये सब Election Commission, ईडी वीडी सबको ये फीलिंग हो गई है कि अगर हम मोदी की बात नहीं मानेंगे तब तो हमारे खिलाफ एक्शन हो जाएगा, चाहे हमको इलीगल काम ही करना पड़े, हमको मोदी का काम करना पड़ेगा। इस तरह का एक साइकोलॉजिकल माहौल बना दिया गया। लेकिन और ये माहौल जो है कई बार जजेस को भी अफेक्ट कर देता है।
हम्म।
लेकिन जजेस को ये समझने की ज़रूरत है कि पहली बात उनको कोई छू नहीं सकता। जो हमारा संवैधानिक स्ट्रक्चर है उसमें जजेस को सरकार नहीं कुछ कर सकती। कई बार जजेस डर जाते हैं या भयभीत हो जाते हैं कि भाई इतनी स्ट्रॉन्ग फैसिस्ट गवर्नमेंट है, अगर हमने इनके खिलाफ मोर्चा खड़ा किया तब फिर ये पता नहीं क्या कर देंगे। लेकिन और, और उस माहौल में जब वो कुछ सही काम करते हैं, उस माहौल में कई बार फिर वो डर के मारे वो काम करने लगते हैं जो सरकार चाहती है। लेकिन जब वो सही काम करते हैं और देखते हैं कि अरे भाई पब्लिक तो बहुत इसको सराह रही है, बहुत अपलॉड कर रही है और पब्लिक हमारे साथ खड़ी है, जनता हमारे साथ खड़ी है, तब वो एम्पावर्ड फील करने लगते हैं।
हम्म।
मुझे लगता है और कम से कम हमको होप करना चाहिए कि ये वो मोमेंट है हमारे Supreme Court के लिए और हमारी लार्जर जुडिशरी के लिए जहाँ पर लोग खड़े होने लगे।
ये आ, मैंने आपने जो बात कही ना, मुझे जस्टिस रविंद्रन रविंद्रन की एक बात याद आ गई। एक कॉन्क्लेव में मैंने उनसे एक सवाल पूछा था और उन्होंने मुझे यही बात कहा था कि हम लोग गलत फहमी में रहते हैं कि वो हम सोचते हैं कि जजेस एक वैक्यूम में काम करते हैं, वो भी एक सिविल सोसाइटी से ही आते हैं। So I I take that point. और इसीलिए I think public जब तक न जगेगी और पब्लिक जब तक न रिएक्ट करेगी तब तक बड़ा मुश्किल होगा। और उसी पर ही आते हैं क्योंकि आ, एक तरफ हम देख रहे हैं कि Supreme Court ने एक चीज ठीक करने की कोशिश की, एक चीज जो सिस्टम था वो गलत था उसको ठीक करने की कोशिश की, लेकिन दूसरे तरफ उसी हफ्ते उसी समय Election Commission के साथ जो हो रहा है, माने almost system systematic butchering of the Election Commission. दो नए इलेक्शन कमिश्नर्स अपॉइंट हो गए, लेकिन हमें मालूम नहीं कि Election Commission जिसने कमिश्नर जिसने रिजाइन किया उसने रिजाइन क्यों किया। And this is again the same story of uh, Ashok Lavasa that is playing out. Suddenly एक इलेक्शन कमिश्नर रिजाइन कर देता है, uh, जो सीईसी बनने वाला है वो रिजाइन कर देता है और हमें कोई क्लियर वजह नहीं मिलती है उसकी।
So, कितना विश्वास रहेगा फिर Election Commission के ऊपर?
नहीं, Election Commission में तो विश्वास बहुत दिन से लोगों का ख़त्म हो चुका है और इसीलिए Supreme Court ने पांच जजेस ने ये फैसला दिया था कि Election Commission कमिश्नर्स का अपॉइंटमेंट सरकार के हाथ में नहीं हो सकता, उससे हमारे चुनावी लोकतंत्र को बहुत बड़ा खतरा है।
हम्म।
और इसलिए उन्होंने बोला था कि इसमें तीन मेंबर कमेटी होनी चाहिए, chief justice, prime minister, leader of opposition. लेकिन उसको पलटने के लिए लोग कानून ले आए जिसमें कि चीफ जस्टिस को हटा के एक और मिनिस्टर को ऐड कर दिया, प्राइम मिनिस्टर, एक और मिनिस्टर, लीडर ऑफ ऑपोजिशन।
करेक्ट।
अब लीडर ऑफ ऑफ ऑपोजिशन का उसमें कोई औचित्य नहीं है।
Two is to one.
यही हुआ। हम लोगों ने इस कानून को चैलेंज किया, उसमें नोटिस वगैरह इशू हो गया, वो पेंडिंग है।
हम्म।
फिर जब इनका अरुण गोयल का रेजिग्नेशन आया और दो पोस्ट खाली हो गई तीन में से, तब हमने एप्लीकेशन मूव करी ग्यारह तारीख को इस महीने कि भाई इन दो वेकेंट पोस्ट का चयन जो है वो जो Supreme Court ने कमेटी बोली है उसके हिसाब से होना चाहिए, यानी चीफ जस्टिस भी उसमें होना चाहिए, बजाय कि ये प्रधानमंत्री, एक और मंत्री और एलओपी, और उस कानून को आप एक तरह से स्थगित कर दीजिए। अब ये ग्यारह तारीख को फाइल हुई, बारह तारीख को जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन थे उन्होंने चिट्ठी लिखी प्रधानमंत्री को या सरकार को कि देखिए आपने पंद्रह तारीख को ये चयन समिति की मीटिंग बुलाई है और आप हमको उससे काफ़ी पहले कम से कम शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स के नेम्स और बायोडेटा दे दीजिए।
हम्म।
अब हमने तेरह तारीख को ये मेंशन किया कोर्ट में कि भाई ये इसकी एप्लीकेशन की जल्दी सुनवाई करिए क्योंकि ये पंद्रह तारीख को मीटिंग। उन्होंने बोला ठीक है हम पंद्रह की को ही सुनवाई कर लेंगे। हमने बोला ठीक है पंद्रह को आप कर लीजिए, हमको एक्सपेक्टेशन था कि उससे पहले तो ये चयन नहीं हो पाएगा। लेकिन इन्होंने पंद्रह तारीख की मीटिंग प्रीपोन कर दी। जैसे ही कोर्ट ने पंद्रह तारीख फिक्स करी प्रीपोन कर दी, चौदह को कर ली। और जो शॉर्ट लिस्टेड छः कैंडिडेट्स थे उनके नाम लीडर ऑफ ऑपोजिशन को दस मिनट पहले दिए। उन्होंने बोला कि दस मिनट में हम क्या देखेंगे कि भाई ये कैसे लोग हैं, इनका क्या रिकॉर्ड है, चुनाव आयोग बनने लायक हैं कि नहीं है। लेकिन उनमें से दो लोगों को प्रधानमंत्री और होम मिनिस्टर ने चूज़ कर लिया और उनका तुरंत ही अपॉइंटमेंट कर दिया गया। अब हम लोगों ने उसको भी चुनौती दी है। हम लोगों ने बोला है कि भाई आप इसको स्टे करिए इन अपॉइंटमेंट्स को और इनको डायरेक्ट करिए कि उसी कमेटी से अपॉइंटमेंट हो जिसमें चीफ जस्टिस भी होंगे। उस उस एप्लीकेशन की सुनवाई अब नेक्स्ट थर्सडे को यानी कि सोलह तारीख को, सोलह नहीं नेक्स्ट थर्सडे क्या हुआ? नेक्स्ट थर्सडे को होनी है।
ठीक, but the, but the point is that, uh, हमने जब इस पर Election Commission पर भी एक एपिसोड बनाया और बताया कि किस तरीके से Election Commission को हाईजैक किया जा रहा है, हैक किया जा रहा है। ईवीएम हैक करने की ज़रूरत नहीं जब आप Election Commission को ही हैक कर सकते हो। तो उसमें बहुत लोग कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, देखिए, अ, ये तो पहले से भी ऐसा होता था, प्रधानमंत्री ही तो सिलेक्ट करते थे, पहले प्रोसेस वाज नॉट फेयर, पहले प्रोसेस वाज नॉट ट्रांसपेरेंट। तो मैंने कहा पहले तो बैलेट बॉक्सेस भी होते थे, फिर उसमें चले जाते हैं, और पहले तो बहुत सारी पार्टीज ने जो किया था 40 सीट पे बैठे हुए हैं। द पॉइंट इज पहले जो हुआ था तो कहीं ना कहीं एक गलत सिस्टम था, उसको फेयर नहीं किया गया था। तो प्रॉब्लम इस बार क्या है, आ, हम जो इंपरफेक्ट सिस्टम है उसी को परफेक्टली लीगल बना दे रहे हैं। प्रॉब्लम यहां है क्या? या कांग्रेस को समय रहते हुए उस समय अपने आप पर कुछ करना चाहिए था जब दे वर इन पावर?
नहीं नहीं, कांग्रेस को बिल्कुल करना चाहिए था। ये तो Supreme Court ने बोला है कि ये, ये मामला जब से संविधान बना, यानी सत्तर साल से ये मामला पेंडिंग है।
हम्म।
सत्तर साल पहले संविधान में ये लिखा गया था कि we expect parliament to bring a law and that law should have been for a independent selection committee, not controlled by the government.
hmm.
लेकिन अनफॉर्चुनेटली सत्तर साल तक किसी ने वो लॉ बनाया ही नहीं, क्योंकि जो भी पावर में रहता था सबको लगता था कि भाई हम ही अपॉइंट कर दें। लेकिन एक बात हुई, जब से सेशन बने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करी, देखिए फंक्शनल इंडिपेंडेंस तो है Election Commission को, सिर्फ अपॉइंटमेंट सरकार करती थी।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद से कई सालों तक, कम से कम तीस साल तक Election Commission स्वतंत्र रहा। ये तो हम देख रहे हैं पिछले सात आठ साल से Election Commission बिल्कुल चरमरा गया है और बिल्कुल सरकार की गोदी में आकर बैठ गया है।
तो, अ, क्या ये बात को मद्देनजर रखते हुए that it should have been an independent selection commission, कोई आशा रख सकते हैं कि Supreme Court एक और हिस्टोरिक जजमेंट दे? क्योंकि, अ, अगेन मैं आपके जैसे ऑप्टिमिस्टिक नहीं हूं कि नहीं ये असंवैधानिक है या ये तो प्रोसीजरल मैटर है सिलेक्शन कमीशन के ऊपर Supreme Court इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर नहीं कर सकती है। क्या इसमें दखलंदाजी पॉसिबल है? Are you optimistic?
बिल्कुल पॉसिबल है और करनी चाहिए, क्योंकि ये जो कानून लाए हैं कि चीफ जस्टिस को हटाकर एक और मंत्री ले आओ, ये तो आपने फिर से यही कर दिया ना कि सरकार के ही हाथ में होगा सिलेक्शन, जिसको Supreme Court के पांच जजों ने कह रखा है कि ये हमारे चुनावी लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ा खतरा है।
हम्म।
तो इसलिए ये तो एक्स फेसाई अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
ओके।
और इस तरह के एक्स फेसाई अनकॉन्स्टिट्यूशनल लॉज को Supreme Court ने कई बार स्टे किया है। तीन फार्म लॉज को स्टे कर दिया था, सेडिशन के कानून को स्टे कर दिया है, बहुत सारी बार Supreme Court ने कानूनों को स्टे किया है।
हम्म।
और इसमें तो बिल्कुल क्लियर है कि उसका अब्यूज़ किया गया।
हम्म।
आपने जब वो सीवीसी का अपॉइंटमेंट Supreme Court ने क्वॉश किया था पीजे थॉमस का, उसमें ये बोला था कि सिलेक्शन कमेटी के सामने आपने पूरी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन नहीं रखी।
हम्म। वो तो सेम थिंग है यहाँ भी है।
यहाँ तो आपने कुछ भी नहीं रखा। मतलब quite apart from the fact कि आपने जो बेसिस था उस जजमेंट का उसको वायलेट किया, और basis was on basic structure of the constitution. Electoral democracy is part of the basic structure, उसके खिलाफ आप गए हैं।
हम्म।
और उसके बाद आपने सिलेक्शन भी इस तरह से कर दिया कि इंफॉर्मेशन सिलेक्शन कमेटी के सामने रेलेवेंट इंफॉर्मेशन रखी ही नहीं गई। तो हर तरह से ये तो बिल्कुल इलीगल है और Supreme Court को अपने आप को असर्ट करना चाहिए इस केस में।
ओके। तो इस पर भी आपने, जैसे कि electoral bonds के केस में, इस पर भी आपने याचिका दायर किया हुआ है Supreme Court पर। एक और जगह जहाँ आप बहुत ज्यादा ही you have very strong views, आप काफी इन्वॉल्व रहे हो, बहुत ही कंटेंशियस इशू है, और वो है EVMs का इशू। जनता में जब तक ना उनको कोई प्रूफ दिखेगा, और जैसा कि मेरे ख्याल से electoral bond में भी बहुत सारी जनता सडनली जग कर उठी है, और मैं कह रहा ये सारी चीजें बाय the way कोई नई चीजें नहीं है, इनके बारे में लिखा गया है, रिपोर्ट किया गया है, कोई नई चीज नहीं है। Supreme Court ने इस पर फैसला दिया है, लेकिन बहुत सारे लोग तो इस स्टोरी को देखकर जग रहे हैं कि अच्छा इतना गंदा था, हाँ भाई इतनी गंदगी थी। तो आपका मानना है कि EVMs में भी काफी हद तक गंदगी है। टेक अस थ्रू, आपका स्टैंड क्या है, फिर हम वीवीपैट पर आते हैं।
देखिए, हम ये नहीं कह रहे कि ईवीएम में धांधली होती रही है, हम ये नहीं कह रहे। हम ये कह रहे हैं ईवीएम में बहुत आसानी से धांधली हो सकती है, क्योंकि ये एडमिटेड केस है कि ईवीएम में और वीवीपैट दोनों में एक प्रोग्रामेबल चिप है और उसमें आप कुछ भी प्रोग्राम डाल सकते हैं जिससे कि जो वोट डाली गई उससे बिल्कुल फ़र्क रिजल्ट दिखाएगा।
हम्म। हम्म।
हम्म, वो आप, और ये बात एक सिटीजन्स कमीशन बना था, जस्टिस मदन लोकुर जो रिटायर्ड Supreme Court जज हैं उनके नेतृत्व में, उन्होंने भी कही है कि भाई ये उन्होंने कम से कम 20 टॉप कंप्यूटर साइंटिस्ट जो दुनिया के हैं उनको उनका एविडेंस लिया और उन सबने ये बोला कि भाई ये रिलायबल नहीं है, ये EVMs जो हैं इनमें टैम्परिंग करी जा सकती है।
देखिए, कई बार लोग कहते हैं कि हैकिंग, हैकिंग नहीं, ये उसमें कोई ऐसा ब्लूटूथ डिवाइस नहीं है कि आप रिमोटली उसको कंट्रोल कर लें, लेकिन उसमें एक प्रोग्रामेबल चिप है और उस प्रोग्रामेबल चिप में आप कुछ भी प्रोग्राम डाल सकते हैं।
ठीक है,
जब सिंबल लोडिंग होती है उस समय भी उसमें एक प्रोग्राम डाला जाता है। हम्म। जब सारे, क्योंकि हर कंस्टिट्यूएंसी में the placement of the symbols of different parties could be different.
ठीक है,
सो उस समय हर कंस्टिट्यूएंसी बाय कंस्टिट्यूएंसी हर ईवीएम में एक प्रोग्राम डाला जाता है, जिससे कि जब आप तीसरे नंबर का बटन दबाएँ और तीसरे नंबर पर मान लीजिए कांग्रेस है, तो वीवीपैट में हाथ की स्लिप प्रिंट हो, तो वीवीपैट में भी प्रोग्राम डाला जाता है और उसमें भी प्रोग्राम डाला जाता है कि वो कांग्रेस की वोट काउंट करे।
ठीक है।
अब इन्होंने क्या किया, हम लोग पहले सोचते थे कि अगर सारे वीवीपैट स्लिप्स काउंट कर लिए जाएँ, वीवीपैट Supreme Court ने बोला कि भाई एक पेपर ऑडिट ट्रेल होनी चाहिए, तो उसके बाद फिर सारे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के साथ एक, अ, प्रिंटर लगाया गया जिसमें कि उस, उसका सिंबल प्रिंट होता है एक छोटे से पर्ची में। लेकिन <coughs> 2017 में इस वीवीपैट प्रिंटर मशीन का डिज़ाइन बदल दिया गया। उससे पहले इस पे एक ट्रांसपेरेंट शीशा होता था जिसमें आप बाहर से देख सकते थे कि अंदर क्या हो रहा है, क्या छप रहा है, क्या कट के गिर रहा है बॉक्स में।
अच्छा,
2017 में इसमें ट्रांसपेरेंट शीशा हटाकर एक काला मिरर्ड शीशा लगा दिया ऊपर, जिससे आप बाहर से अंदर देख ही ना सकें कि अंदर क्या हो रहा है, अनलेस के अंदर एक बल्ब जलता है 7 सेकंड के लिए। उस 7 सेकंड में आपको अपने पर्चे सिंबल का पर्चा दिखाया जाता है, फिर बल्ब बंद हो जाता है, आपको पर्च-, पर्चा कट के गिरता हुआ नहीं दिखता।
लॉजिक क्या है सरकार का, क्या लॉजिक है?
उनका लॉजिक ये है कि ये कॉन्फिडेंशियलिटी को प्रोटेक्ट, कोई दूसरा ना देख ले कि भाई हमने किसको वोट दिया।
तो मैं अपना पर्चा गिरते हुए नहीं देख सकता हूँ, लेकिन कॉन्फिडेंशियलिटी रहेगा। अच्छा, okay, just wanted to be clear on that. Okay,
अब अगर आप उसमें ये प्रोग्राम डाल दें कि अगर दो कंसेक्यूटिव नॉन बीजेपी वोट्स किसी भी पार्टी को पड़ते हैं, मान लीजिए कांग्रेस को दो कंसेक्यूटिव वोट्स डाले गए, तो उस प्रोग्राम में आप ये कहते हैं कि आप पर्चा तब तक नहीं काटेंगे जब तक दूसरा आदमी, उसका अगला आदमी वोट ना कर दे। अगर उसका अगला आदमी भी उसी पार्टी को वोट कर रहा है जिसको पहले ने वोट किया, तब आप वही लाइट फिर से जलाएँगे और वही पर्चा जो पहले आदमी को दिखाया गया वही आप दूसरे आदमी को दिखा देंगे, और उसके बाद लाइट बंद हो जाएगी।
हम्म।
और जब लाइट बंद हो जाएगी उसके बाद ये पर्चा तो कट के गिर जाए हाथ का, और एक और पर्चा छप के कट के गिर जाए जो कि लेट से भाजपा का होगा।
हम्म।
तो आपने दो कांग्रेस की वोट पड़ी, उसमें से एक वोट आपने भाजपा को ट्रांसफ़र कर दी, और वीवीपैट स्लिप्स में भी वही आया, एक भाजपा का और एक कांग्रेस का।
करेक्ट।
तो इसलिए ये प्रॉब्लम इससे सॉल्व नहीं होएगी कि आप सारे वीवीपैट, अभी तो सिर्फ दो परसेंट वीवीपैट मशीन्स को काउंट करते हैं, हंड्रेड परसेंट भी आप काउंट कर लेंगे, लेकिन अगर ये मैलिशियस प्रोग्राम डाल दिया गया तब भी आप नहीं पकड़ पाएँगे। इसका सोल्यूशन वही है जो इंडिया अलायंस ने डिमांड किया है कि जो पर्ची छपती है, कट के गिरती है, गिरनी चाहिए बॉक्स में, वो आप वोटर के हाथ में दे दीजिए, जिससे वोटर वो पर्ची उठाकर बैलेट बॉक्स में डाल दे, और फिर आप बैलेट बॉक्स की पर्चियां काउंट कर लीजिए। ये उसका करेक्ट सोल्यूशन है। या दूसरा
आज अगर मैं एक असेंबली सीट पे हूँ या मैं एक इलेक्शन ऑब्जर्वर हूँ या जो भी हो, अगर मैंने बोला कि कुछ गड़बड़ हुआ है तो मेरी बात क्या सुनी जाएगी, या फिर ये जो चेकिंग है वो सिर्फ एक रैंडम वीवीपैट ही काउंट, जो वीवीपैट मैचिंग होगा वो सिर्फ रैंडम है, या अगर मैं चाहूँ, अगर मैं कंटेस्टेंट हूँ और मैं बोलूं कि नहीं मेरे एरिया में कुछ गड़बड़ हुआ है तो उसको इमीडिएटली काउंट किया जाएगा, या मुझे भी कोर्ट के चक्कर काटने पड़ेंगे उसमें?
नहीं, वो तो रिटर्निंग ऑफिसर के ऊपर है कि आपकी कंप्लेंट पर वो उसको लगेगा कि अगर कंप्लेंट का कोई सब्सटेंस है, कोई बेसिस है, तब वो कर सकता है कि भाई उधर की वीवीपैट का भी काउंट हो जाए।
अच्छा।
अदरवाइज़ रूल ये है कि सिर्फ पाँच, ये जो उन्होंने रूल बना दिया है कि एक असेंबली कंस्टिट्यूएंसी में बस पाँच वीवीपैट मशीन्स, यानी कि पाँच, अ, अ, पोलिंग स्टेशंस की वीवीपैट काउंट करी जाएँगी, विच इज़ रफली।
और ये कौन तय करता है?
वो कहते हैं कि रैंडमली पाँच तय हो जाती हैं, कोई रैंडमाइज प्रोसेस है, लेकिन रैंडम है कि नहीं है हम नहीं कह सकते। <clears throat> लेकिन हम तो ये कह रहे हैं कि अगर आप उसको इस तरह से मेलिशियसली प्रोग्राम कर दें तो वीवीपैट और ईवीएम तो मैच हो जाएगा, लेकिन वीवीपैट को भी तो आपने मैनिपुलेट कर लिया ना।
हम्म।
तो इसलिए उसका सोल्यूशन यही है कि आप स्लिप वोटर के हाथ में दीजिए और या फिर वापस बैलेट पेपर। देखिए दुनिया में करीब करीब सारी जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, एक के बाद एक के बाद एक उन्होंने ईवीएम छोड़ दिया है, वापस बैलेट पेपर पर चले गए हैं।
जर्मनी के तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने 100 पेज का जजमेंट दिया कि भाई क्यों ये EVMs अनरिलायबल हैं और क्यों आपको वापस पेपर बैलेट पर जाना पड़ेगा, और वहाँ पर सब चले गए। अभी हाल में बांग्लादेश में भी ईवीएम हटाकर सब पेपर बैलेट कर दिया है। लेकिन और यही बीजेपी जो 2014 से पहले जोर जोर की चीखते थे कि भाई ईवीएम मैनिपुलेट होगा, पेपर बैलेट लाइए, पेपर बैलेट लाइए, आज यही पूरा एड़ी चोटी का जोर लगाकर कह रहे हैं कि भाई नहीं, किसी हालत में पेपर बैलेट से हम नहीं होने देंगे, ईवीएम से ही कराए जाएँगे। और उनकी जो Election Commission है, जिसको हम गोदी Election Commission कहते हैं, वो तो ऑपोजिशन को, ऑपोजिशन ने डिमांड किया कि भाई हमको ये मशीन्स का सोर्स कोड वगैरह तो बताइए जो आप इसमें डालते हैं। वो कहते, वो तो मिलने का भी समय नहीं दे रहे इस इशू पर। सोर्स कोड की बात तो छोड़ दीजिए या ईवीएम इंस्पेक्ट करने की बात तो छोड़ दीजिए।
सो इसमें भी आपने कोर्ट में याचिका दायर किया था, क्या हुआ उसका?
नहीं, वो पेंडिंग है, वो अभी अगले हफ्ते उसकी सुनवाई होनी है।
तो इलेक्शन ही आ गया आज, तो डेट्स भी अनाउंस।
हाँ, इलेक्शन तो आ गया, लेकिन ये तो अभी भी इतना तो बड़ा सिंपल चेंज है, ये तो आसानी से किया जा सकता है। ये वही स्लिप कट के गिरनी चाहिए, आप स्लिप लोगों के बजाय उस बक्स, बक्से में जमा होती जाए, आप लोगों के हाथ में देते जाइए, जो भी वोट करेगा उसके वो नीचे से बक्से से निकाल ले और फिर उसमें डाल दे, उसमें क्या प्रॉब्लम है?
हम्म। वो, वो दिक्कत तो सिटीजन्स को नहीं है, दिक्कत किसी और को है। तो आप जो देख रहे हो कि काफ़ी, माने मुझे तो डेफिनेटली दिख रहा है, काफ़ी इंटरेस्ट है, काफ़ी लोग देख रहे हैं, काफ़ी डिस्कशन हो रहे हैं। ये एक, माने मैं एक ज़माने में मेन स्ट्रीम मीडिया में भी रहता था, ये एक एग्जाम्पल मुझे दिखा इस बार electoral bonds वाला जो पूरा स्टोरी है कि कैसे मेन स्ट्रीम मीडिया तो साइड हो गई है, ये जो स्टोरी आगे बढ़ रहा है और लोगों को इंफॉर्मेशन मिल रही है वो डिजिटल जर्नलिस्ट से मिल रही है, डिजिटल यूट्यूब चैनल से मिल रही है, पूरे डिजिटल माध्यम से मिल रही है। इन्वेस्टिगेशन जो हो रहा है, नितिन सेठी की बात कर लीजिए अगर आप, वो भी डिजिटल में, पूनम जो आप बात कर लीजिए वो भी डिजिटल में, और सारा जो इन्वेस्ट जो रिपोर्टाज हो रहा है वो भी डिजिटल में ही हो रहा है। तो मैंने इसको आपको लगता है कि गिवन योर एक्सपीरियंस और आपने देखा है कि किस तरीके से सरकार काम करती है, पॉलिटिक्स से आप, you are not a stranger to politics, कोई ना कोई तो डाइवर्जन आएगा ना। ये तो बहुत ज्यादा ही नैरेटिव खींच रहा है, ये तो बहुत पास हो गया इलेक्शन के, कोई ना कोई तो आएगा ना, कुछ तो बनेगा।
नहीं, अगर सरकार को लगेगा कि ये <clears throat> बहुत बड़ा इशू बनता जा रहा है तो वो ज़रूर कुछ डाइवर्ट करने की कोशिश करेंगे। अभी ये जो सी ए रूल्स अनाउंस करे, ये भी डाइवर्जनरी टैक्टिक थी कि भाई असली मुद्दों से आप ध्यान भटका के लोगों को फिर से कम्युनल इशू पर आप ले आएँ।
हम्म।
तो इसलिए कुछ ना कुछ उस समय 2019 के पहले बालाकोट हो गया,
हम्म।
पुलवामा हो गया, क्या पता क्या हो जाए।
ओके। और वन नेशन वन इलेक्शन की भी बात आजकल काफी जोर शोर से चल रही है।
हाँ, बड़ी अजीब बात है, मुझे तो ये बड़ा बहुत ही अजीब लगता है कि पूर्व राष्ट्रपति और उनके नेतृत्व में एक समिति इतने दिन इसमें लगाए, एक इतनी मोटी सी रिपोर्ट दी और फिर उसमें बोल दिया कि हाँ वन नेशन वन इलेक्शन हो सकता है और 2029 में से हो जाए।
हम्म।
<laughs> सीधी सी बात है, वन नेशन वन इलेक्शन सिर्फ प्रेसिडेंशियल सिस्टम में ही हो सकता है,
तो वही तो बन गए ना आजकल हम।
पार्लियामेंट्री सिस्टम में तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम में तो सरकार मिड टर्म में गिर सकती है।
हम्म।
मान लीजिए कोई, आपने मान लीजिए एक बार कर भी दिया, आपने संविधान को अमेंड किया और बोल दिया कि अच्छा अब जिस जिस असेंबली की टर्म जितनी जितनी भी बची हो, चाहे चार साल बची हो, सब ख़त्म हो जाएगी और दो हज़ार उनतीस में सबका इलेक्शन हो जाएगा। मान लीजिए आपने कर दिया, उसके बाद क्या करेंगे? दो हज़ार उनतीस के बाद भी तो एक साल दो साल में कोई सरकार गिर सकती है, कोई राज्य सरकार, केंद्र सरकार, कोई भी गिर सकता है।
हम्म।
उसके बाद आप क्या करेंगे कि उस राज्य को प्रेसिडेंट्स रूल में रखेंगे अगले तीन चार साल, जब तक कि पाँच साल नहीं हो जाते और फिर से वन नेशन वन पोल नहीं होता। क्या करेंगे आप? <laughs> मतलब या आप ये कर देंगे कि भाई कोई सरकार गिर ही नहीं सकती, एक बार जो सरकार बन गई वही सरकार चलेगी, चाहे it has lost the confidence of all the M L As M Ps.
मुझे क्यों लगता है कि ये आइडिया कुछ लोगों को बहुत अच्छा लगेगा जो अभी दिल्ली में बैठे हुए हैं कि हाँ प्रेसिडेंट रूल तीन तीन साल तक चलता रहे, जैसा कि जम्मू एंड कश्मीर में हमें देखने को मिल रहा है। लोकसभा इलेक्शंस अनाउंस हो गए, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में इलेक्शंस नहीं होएँगे लोकसभा इलेक्शंस के साथ साथ। Despite the fact supreme court ने बोला है सितंबर तक आपको करना है, तो they will have to again wait.
नहीं, मेरी राय में अगर इस तरह का कोई भी बदलाव किया जाए कि भाई वन नेशन वन इलेक्शन करने के लिए या तो सबकी टर्म कर्टेल कर दी जाएगी या फिर प्रेसिडेंट्स रूल रखा जाएगा रिमेनिंग टर्म तक, ये सब बिल्कुल क्लियरली गैर संवैधानिक होगा, हमारे बिल्कुल डेमोक्रेसी के खिलाफ होगा। तो इसलिए जब तक आप प्रेसिडेंशियल सिस्टम में ना जाएं, जहाँ पर एक एग्जीक्यूटिव, एक आदमी एग्जीक्यूटिव होता है, जैसे अमेरिका में है, प्रेसिडेंट चार साल के लिए इलेक्ट होता है और अगर वो मर जाए बीच में तो वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट बन जाता है, अगर वो मर जाए तो स्पीकर बन जाता है प्रेसिडेंट।
हम्म। हम्म।
तो एग्जीक्यूटिव रहता है पूरे चार साल तक, उसके गिरने का उसका रिप्लेसमेंट एकदम क्लियरली सेट है।
हो जाएगा सर, हो जाएगा, हो जाएगा।
<laughs>
अरे one, one person for life भी हो जाएगा। क्या बात कर रहे हैं आप, क्या बात कर रहे हैं, सब हो जाएगा, <laughs> सब हो जाएगा।
हाँ, मतलब हाँ, one one person one nation, ये एक्चुअली उस तरफ जा रहे हैं। <laughs> वन नेशन वन पोल नहीं, one person one nation, one nation one person.
So, uh, सवाल तो खैर बहुत हैं, बट, uh, कुछ और जो सवाल आए हैं जो इंटरेस्टिंग भी थे। एक तो था कि Prashant Bhushan से ये पूछिए कि आपने कोर्ट में इतने सारे, uh, कॉन्स्टिट्यूशन लेवल पर केसेस लड़े हैं, इतने डिफिकल्ट केसेस लड़े हैं, electoral bond is a very good example. Media के बारे में भी कभी दो चार केसेस दर्ज कर दीजिए जिससे कि मेन स्ट्रीम मीडिया भी थोड़ा सा सुधर जाए। तो क्या आज, मैं on a serious note also, आज के डेट पे जिस तरीके से ओपन पॉइजन फैलाया जा रहा है, can the mainstream media be put on the dock कि उनके खिलाफ कुछ हाई लेवल पर केस हो सकता है कि ये तो brazen spoiling the atmosphere of the country, sedition, putting the country to a, a threat, is it possible?
नहीं, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि मीडिया जो है ये हमारे लोकतंत्र का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अंग है। और अगर मीडिया जिस तरह से आज हो गया है सरकारी कंट्रोल में, और सिर्फ सरकारी कंट्रोल में ही नहीं बल्कि ऐसा मीडिया जो झूठ फैलाता है, जो कम्युनल हेट्रेड फैलाता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए तो Supreme Court बिल्कुल एक्ट कर सकता है कि भाई एक तो सरकार से छुटकारा इनको मिले। और सरकार कैसे कंट्रोल कर रही है? सरकार दो तरह से कंट्रोल कर रही है। एक तो ये कि <clears throat> इश्तेहार, सरकारी पैसा जो इश्तेहार में खर्च किया जाता है वो उसी मीडिया को दिया जाता है जो सरकार का काम करते हैं, जो उनका प्रोपेगेंडा करते हैं। और दूसरी बात, जो उससे भी नहीं मानते उनके खिलाफ ईडी वीडी, जैसे एनडीटीवी के खिलाफ हुआ,
Hmm.
ईडी वगैरह आप लगाकर और फिर उनके जो ओनर्स हैं उन, उन, उनको हताश कर दें और उनसे बिकवा लें, जैसे अडानी ने खरीद लिया उसके बाद। तो <clears throat> इस सब को रोकने के लिए, यानी कि सरकारी पैसों का दुरुपयोग रोकने के लिए पार्टिजन तरीके से जो खर्च किया जा रहा है, मीडिया को जो दिया जा रहा है, और दूसरा ये एजेंसीज का मिसयूज़ रोकने के लिए कोर्ट बिल्कुल इंटरवीन कर सकता है। इसी electoral bond केस में अगर ये बात साफ जाहिर हो जाती है कि ये सारी एजेंसीज का इस्तेमाल एक्सटॉर्शन के लिए किया गया, तो तो कोर्ट बिल्कुल इंटरवीन कर सकती है और कह सकती है कि भाई इनका चयन और इनका जो सुपरविजन और कंट्रोल है ये इस तरह से हो जिससे कि सरकार उसको कंट्रोल ना कर सके, क्योंकि these agencies, investigative agencies और police agencies are supposed to enforce the rule of law.
They are not agents of the government.
Hmm, hmm. Okay. Uh, so then I think the next question is कि if they are agents, uh, of the law and not of the government, और जिस तरीके से डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस जिस तरीके से क्रम्बल कर रही हैं, चाहे वो सीवीसी की बात आ जाए, चाहे ईसी की बात आ जाए, चाहे Supreme Court पर भी बहुत सारे लोग थोड़ा सा निराश दिखते हैं, तो डेमोक्रेसी जिस तरफ जा रही है, ए क्या लोग खुश हैं? और क्या हिस्ट्री हमें यह दिखाती है कि जब डेमोक्रेटिक स्लाइड होता है तो इसका यह नेसेसरी मतलब नहीं होता है कि लोग चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि नहीं नहीं डेमोक्रेटिक स्लाइड हो रहा है। क्या डेमोक्रेटिक स्लाइड तभी होता है जब लोग खुशी खुशी वो स्लाइड देख रहे होते हैं और उन और वो स्लाइड होने देते हैं?
हाँ, एक तरह से ये कह सकते हैं कि डेमोक्रेटिक स्लाइड तब ज़्यादा पॉसिबल होता है जब खुशी-खुशी तो नहीं, पर जब लोग इस स्लाइड के खिलाफ इतना इंसेंस नहीं होते कि वो उठ के खड़े हो जाएँ और इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करने लगें, चाहे उनको जेल में भी डाल दिया जाए। कायदे से तो ये होना चाहिए। ये एक ऐसा मोमेंट है हमारे देश के इतिहास में जहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये देश जो है लोकतंत्र से बिल्कुल तानाशाही की तरफ जा रहा है और सारे लोकतांत्रिक इंस्टीट्यूशंस को ख़त्म किया जा रहा है। तो यहाँ पर तो लोगों को खड़ा होना चाहिए क्योंकि उनका पूरा फ्यूचर स्टेक पर है, आगे की जनरेशन्स का फ्यूचर स्टेक पर है। तो क्योंकि लोग खड़े नहीं हुए हैं इसके खिलाफ, कुछ तो इसलिए नहीं खड़े हुए हैं क्योंकि वो उनको एक कम्युनलिज्म का नशा पिला दिया गया है, और कुछ इसलिए नहीं खड़े हुए हैं क्योंकि वो डरे हुए हैं, और कुछ इसलिए नहीं खड़े हुए हैं क्योंकि उनको लगता है कि भाई अपना काम चल रहा है। खासकर जो इन्फ्लुएंशियल लोग होते हैं सोसाइटी में, वेल टू do होते हैं, उनको लगता है कि चलो हम तो आराम से हैं, लोकतंत्र का क्या हो क्या ना हो उससे हमको क्या लेना देना है, हमारा काम चलता रहे।
True.
लेकिन सब लोगों को ये रियलाइज़ करना चाहिए कि अगर लोकतंत्र ख़त्म होएगा इस देश में और हिंदुस्तान का वही हाल होएगा जो जर्मनी में हिटलर के समय पर हुआ, तो सबको नुकसान होगा, सभी लोगों को और सारी हमारी आगे वाली पीढ़ियों को तो बहुत ही नुकसान होगा। इसलिए लोगों को, ये एक समय है जब लोगों को उठना पड़ेगा। हमारे देश में कई बार आंदोलन हुए हैं, जब सेवेंटी फोर में जेपी का आंदोलन हुआ, उसके बाद 2011 में ये अन्ना का आंदोलन हुआ, लेकिन आज उससे भी गंभीर स्थिति है। उस समय प्रॉब्लम बहुत थी 74 में जब जेपी का आंदोलन हुआ, 2011 में करप्शन की बहुत बड़ी समस्या थी। आज तो हर तरह की समस्या है। एक तरफ हमारा लोकतंत्र ख़त्म किया जा रहा है, दूसरी तरफ जैसे electoral bond में जाहिर हुआ है कि मतलब खुलेआम घूसखोरी चल रही है, खूब बड़े स्केल पर चल रही है। तीसरी तरफ यहाँ पर सारी नौकरियाँ ख़त्म करी जा रही हैं और पूरी की पूरी इकोनॉमी दो, दो तीन अंबानी अडानी के हाथ में दी जा रही है। तो ये तो एक ऐसा समय है जहाँ लोगों को खड़ा होना बहुत ज़रूरी है।
जब लोग नहीं खड़े होते हैं और जब आप ये जंग जड़े, लड़े जाते हैं कोर्ट में, तो कभी-कभी आपको लगता है it is not worth it.
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता। मुझे लगता है कि अ, मेरी जो हैसियत है, मैं जो कुछ कर सकता हूँ मुझे करने की ज़रूरत है और मैं एक प्रिविलेज्ड सोसाइटी, प्रिविलेज्ड जगह से आता हूँ जहाँ मुझे पैसों की कोई इतनी ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो मेरा एक एक्स्ट्रा दायित्व बनता है कि जो भी मैं कर सकूँ मैं करूँ।
हम्म।
बहुत सारे लोगों को अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए पैसे कमाने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है और उसकी वजह से वो पब्लिक इश्यूज़ या पब्लिक अफेयर्स में समय नहीं दे पाते। लेकिन हमारे बहुत सारे वेल टू do लोग भी हैं जो दे सकते हैं, पर जिनको लग रहा है कि चलो हम आराम से हैं तो हमें कुछ करने की ज़रूरत है नहीं, ये नहीं समझ रहे हैं कि आगे चलकर सबको प्रॉब्लम होगी।
हम्म। इस पर एक स-, बहुत सारे सवाल हैं इस पर कि अगर कोई वेल टू do नहीं है, यू यूथ आप एग्जांपल ले लीजिए, सवाल है यहाँ, what can I do as a private citizen other than cast my vote? अगर यूथ से अगर आपको बात करना हो जो सिर्फ वोट दे सकता है लेकिन उसको छोड़कर क्या कर सकता है?
बहुत कुछ कर सकता है, बहुत कुछ कर सकता है। देखिए, आज बेरोज़गारी की बहुत बड़ी समस्या है जो यूथ को ही अफेक्ट कर रही है और उसमें यूथ का ही एक बड़ा आंदोलन होना चाहिए राइट टू एम्प्लॉयमेंट का कानून बनाने के लिए।
हम्म।
एक करोड़ सरकारी नौकरियाँ रिक्त हैं, उनको ईमानदारी से जल्दी भरने के लिए अंधाधुंध निजीकरण किया जा रहा है पब्लिक सेक्टर का, मोनोपोली सेक्टर्स का, पोर्ट्स, एयरपोर्ट्स, रेलवेज वगैरह, उसको रोकना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और जो अंधाधुंध कॉन्ट्रैक्चुअलाइजेशन हो रहा है परमानेंट जॉब्स का, उसको रोकना चाहिए।
वो कहते हैं हम आवाज़ कैसे उठाएँ इन सब चीज़ों, ये तो बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें हैं, आप लॉयर हो, मेरे पास यूट्यूब चैनल है।
नहीं तो देखिए, हर एक जना अपने दोस्तों के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज कर सकता है, फिर और यूथ के संग ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और करने की ज़रूरत है।
हम्म।
<clears throat> तो एक तो ये है। दूसरा एक बहुत बड़ा मुद्दा ये ईवीएम का है, इस पर भी लोग आवाज़ उठा सकते हैं कि भाई ईवीएम हटाओ, लोकतंत्र बचाओ। बहुत बड़ा खतरा है हमारे लोकतंत्र के लिए। यूथ, सारे लोग इसमें बाहर निकल
जस्ट टू रीइटरेट, आप जो चीज़ कह रहे हो हम चैनल पर भी बहुत कहते रहते हैं, मैटर करता है और सुनने वाले सुन रहे हैं। लोगों को लगता है कि मेरी आवाज में अगर उठाऊं भी, सोशल मीडिया पर भी उठाऊं, कोई फर्क नहीं पड़ता है।
नहीं, फ़र्क पड़ता है। ये जो लोग सोचते हैं ना कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हर आवाज़ का फ़र्क पड़ता है, लेकिन अगर आप ऑर्गेनाइज करके आवाज़ उठाएं तो और ज़्यादा फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
तो लोगों को कोशिश ये करनी चाहिए, जैसे योगेंद्र जी कहते हैं कि इन्होंने बीजेपी वालों ने एक आईटी सेल बना रखा है जो एक ट्रोल आर्मी है, जिसका काम है लोगों को गाली देना, जो सरकार के खिलाफ बोलते हैं गाली देना, धमकी देना, झूठ फैलाना, नफ़रत फैलाना।
हम्म।
हम लोग एक ट्रुथ आर्मी बना सकते हैं। उनकी तो पेड ट्रोल आर्मी है, हम लोग एक अनपेड वॉलंटियर ट्रुथ आर्मी बना सकते हैं। जिस जने को भी इस जो चाहता है कि भाई ये देश जो है लोकतंत्र बना रहे और ईमानदारी यहाँ चले और बेरोज़गारी ख़त्म हो, उसको एक ट्रुथ आर्मी बनाने की ज़रूरत है।
हम्म।
यानी कि ऑर्गेनाइज करके हम लोग बना सकते हैं, जैसे आप लोग काम करते हैं यूट्यूब वगैरह पर, लेकिन हम लोग जो ऑर्डिनरी लोग हैं, जो चाहे यूट्यूब पर ना हो, वो सच तो फैला सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स बना बना कर। वो नफ़रत की जगह प्यार तो बांट सकते हैं यूट्यूब, सॉरी ये व्हाट्सएप ग्रुप्स बना बना कर।
हम्म।
तो ये तो करना चाहिए। थोड़ा सा मेहनत लगती है, थोड़ा सा कोशिश करनी होती है, लेकिन किसी को तो करना पड़ेगा ना, सभी को करना चाहिए।
तो आखिरी सवाल फिर, मैंने बहुत बार रिपोर्ट्स देखा है कि कभी-कभी तो जजेस भी आपसे थक जाते हैं बहस करते करते कि आप इतने सारे पिटिशंस भी फाइल करते हो, इतने सारे पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल करते हो, वो भी कभी-कभी परेशान हो जाते हैं। सपोर्ट आपको लिमिटेड ही मिलता है, लोग अभी भी काफ़ी सोए हुए हैं। तो फिर मेरा आखिरी सवाल आपसे है Prashant Bhushan जी, आप थकते नहीं हो क्या? हैं?
<laughs> ये तो मोदी जी से सवाल पूछा गया था।
तो
नहीं नहीं, सब लोग थकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि थकते नहीं हैं, थकते तो हैं, लेकिन लेकिन जितना कर सकते हैं, जितनी हमारी हैसियत है, जितना हम में दम है, उतना तो करना ज़रूरी है, खासकर आज के दौर में जहां देश एक ऐसे तानाशाह दौर से गुज़र रहा है, वहाँ पर कम से कम जो थोड़े समृद्ध लोग हैं, जो थोड़े वेल टू डू और जिनकी वॉइस मैटर भी करती है, उन लोगों को तो ज़रूर अपनी आवाज़ उठाने की ज़रूरत है।
प्रशांत जी, मैं आपसे एक कन्फेशन करना चाहूँगा लास्ट में कि यस, मुझे भी डिसअपॉइंटमेंट काफ़ी हद तक था, मुझे भी कभी-कभी लगता था कि कुछ नहीं, और मैं, मैं my disappointment with the opposition अभी भी उतना ही है कि उनको जितना करना चाहिए था वो नहीं किया है उन्होंने। लेकिन द फैक्ट इज दैट आप जैसे लोग, चाहे वो आरटीआई एक्टिविस्ट हो, लॉयर्स हो, और some good people may be in the Supreme Court, जिनके वजह से अभी भी एक होप है, एक आशा है हमारे डेमोक्रेसी के वजह से। So I just hope that लोग भी ये वाला जो पॉइंट है वो ले कि हमारे और आपके वॉइस से ही होगा, फ्यू गुड सिटीजन्स के वॉइस से ही होगा, किसी पर और डिपेंड मत करो कि ये पार्टी करेगी या वो पार्टी करेगी। Really appreciate you joining us here Prashant sir, a pleasure indeed.
Thank you Akash.